विश्व के सबसे बड़े महाकाव्य की, जिसमें योग है, यथार्थ है, विवेक है, परमार्थ है, सत्य ज्ञान का दिव्य प्रकाश है, आध्यात्म का महाआकाश है। ये दर्पण है हर मन के विवाद का, दृश्य है आत्मा और परमात्मा के संवाद का, मानवता का होता है जिससे उद्धार। यही है Sachhi Geeta Sar, Andhakar Se Prakash Ki Aur.
नमस्कार। Andhakar Se Prakash Ki Aur Sachhi Geeta Sar इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। गीता ज्ञान के इस विवेचना को लेकर हम पिछले कई कड़ियों से चिंतन करते आ रहे हैं। हर बार कुछ नया सोचने समझने का मौका मिलता है। अब गीता ज्ञान को एक नए आयाम से समझने के प्रयास में आज कुछ नया करते हैं। ये दिखाया जाता है कि गीता में दिव्य अस्त्र शस्त्रों की बात की जाती है। जब दिव्य कहा जाता है तो इसका मतलब ये है कि वो साधारण तो नहीं हो सकते। साधारण अस्त्र शस्त्र किसी की हत्या कर सकते हैं, किसी के शरीर को हानि पहुंचा सकते हैं, मगर दिव्य का मतलब क्या है? आइए इससे ही जुड़े हुए कुछ तथ्यों पर आज चिंतन करते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में ब्रह्मा कुमार बृजमोहन भाई हैं। भाई साहब, आपका स्वागत है।
ओम शांति।
गीता के ज्ञान को हम बहुत समय से सुनते आ रहे हैं। गीता लोग पढ़ते भी हैं और बहुत सारी चीज़ों पर ऐसे ही पढ़ के आगे चले जाते हैं, उस पर गहराई से चिंतन नहीं करते, सोचते नहीं कि इस बात का मतलब क्या है। अब गीता के भगवान के रूप में श्री कृष्ण को दिखाया जाता है और श्री कृष्ण के हाथ में एक स्वदर्शन चक्र दिखाया जाता है। अब उस चक्र को एक दिव्य अस्त्र कहा जाता है। अब जब दिव्य अस्त्र कहा जाता है तो ये प्रश्न उठता है कि ये दिव्य अस्त्र का मतलब क्या है। अगर कोई भी अस्त्र है तो वो वायलेंस के लिए होता है, या लोग ये समझते हैं कि इससे तो शरीर को हानि पहुंचाता है, गला काट देता है, ऐसा। तो दिव्य कहने का तात्पर्य क्या है उसका?
कि अगर दिव्य शब्द को ही ले लें तो आपको पता लग जाएगा कि गीता में जो बताया गया है दो प्रकार की सेना थी, दो प्रकार के युद्ध हुए। गीता शुरू होती है धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे। अब लोग इसको भी नहीं पकड़ते कि धर्म क्षेत्र होता तो धर्म क्षेत्र कह देते, कुरुक्षेत्र था तो कुरुक्षेत्र कह देते, और धर्म क्षेत्र ही क्या कुरुक्षेत्र है, क्वेश्चन ये भी पैदा होता है। तो यहाँ से डुअलिटी शुरू होती है कि दो फील्ड हैं, बैटल फील्ड है, क्षेत्र में फील्ड को ही कहा जाता है, एक धर्म क्षेत्र और एक कुरुक्षेत्र है। अब इसको आगे बढ़ाएं तो आप देखेंगे कि जब वो कहते हैं कि मेरी रथ को दो सेनाओं के बीच में ले चलो, उसमें कहा गया है कि दिव्य शंख बजाए, यानी असुरों ने तो बड़े बड़े भयंकर शंख बजाए जिससे आकाश गूंज गया, बड़ी भयंकर ध्वनि हुई। और इनके लिए कहते हैं अर्जुन ने भी दिव्य शंख बजाया, भगवान श्री कृष्ण ने भी दिव्य शंख बजाया। तो यहाँ भी दिव्य शब्द है। मतलब क्या हुआ कि जब शंख बजते हैं तो दोनों के शंख बजने चाहिए, अर्थात इन्होंने कुछ और बजाया। शंख ध्वनि जिसको कहते हैं, आकाशवाणी कहते हैं, कि उन्होंने कोई गीता की बात हो रही है, कोई दिव्य बोलने की बात हो रही है। अच्छा, इसी तरह से आगे चले तो उसको दिव्य दृष्टि दी गई कि तू मेरा विराट रूप देख। और इसी प्रकार से सुदर्शन चक्र एक विचित्र विचित्र प्रकार का शस्त्र है।
हम्म।
ना किसी ने इससे पहले किसी युद्ध के मैदान में देखा है, ना सुना है, ना बाद में देखा। यूनिक शस्त्र था तो चला आता, और पहले भी और किसी के हाथ में भी होता, लेकिन उसका दिखाया गया और उसकी खूबी क्या दिखाई गई है कि भगवान के पास उंगली पर रहता था, और अगर उसको चला दें तो जिसका मर्जी गला काट के वापस आ जाता था।
हम्म।
ये उसका भावार्थ दिखाया गया है। तो क्योंकि भगवान के हाथ में है तो भगवान तो शस्त्र साधारण तो रखेगा नहीं, दिव्य शस्त्र कर दिया। जैसे जन्म को ले लीजिए, भगवान का जन्म दिव्य और अलौकिक है। अब दिव्य का अर्थ तो समझा नहीं, श्री कृष्ण के जन्म को दिव्य दिखा दिया गया है, बोला गया कि दिव्य है।
हम्म।
दिव्य किस तरह से है कि जी जेल खाने में ही विष्णु का दर्शन हो गए, फिर उनको बाहर ले जाना था तो ताले खुल गए और वो जो गार्ड थे वो सो गए। ये दिव्यता है ना, यानी सुपर नेचुरल।
जी।
आगे गए तो जमुना बहुत फैली बड़ी हुई थी, बाढ़ में थी, उसने रास्ता दे दिया। और इस प्रकार की बातें हैं। बारिश हुई तो एक नाग उनके ऊपर छाया करने आ गया। तो दिव्य बनाने की कोशिश की गई है, यूं कहा जाए।
हम्म।
लेकिन ये प्रश्न बना रहता है कि सुदर्शन चक्र क्या था आखिर, क्योंकि उसका जिक्र बहुत आता है, लेकिन वो भगवान के हाथ में किस लिए था, युद्ध के मैदान में वो जो बताया गया वो कहाँ था, और जितना टाइम भगवान गीता सुनाते रहे हैं उतना टाइम वो शस्त्र कहाँ रखा रहा है, या उनकी उंगली पर रहा है या साइड में कहीं रखा हुआ पाया गया है, वो भी क्लियर नहीं है।
हम्म। बहुत बार हम ये जो श्री कृष्ण को भगवान के रूप में दिखाया गया और उसकी वजह से आ, सुदर्शन चक्र को हम उनके उंगली पर देखते हैं, आ, जब दिव्य शस्त्रों की बात होती है, दिव्य जैसे आप कह रहे थे कि इस शब्द से ही ये पता चलता है कि ऑर्डिनरी नहीं है, ये सामान्य नहीं है। आ, क्या दिव्य का मतलब ये है कि वो कुछ दैवी है, वो कुछ फिजिकल नहीं है, ऐसा समझें?
और आप ये भी सोचिए कि श्री कृष्ण का तो जन्म से लेकर वर्णन है, उनके हाथ में वो आया कहाँ से?
हम्म। हम्म।
पहले तो उनके हाथ में मुरली हुआ करती थी, वो तो पता लगता है, फिर मुरली हट के वो शस्त्र कहाँ से आ गया? और दिव्य का अर्थ ये भी होता है जिसको हम अदृश्य कहते हैं, जैसे दिव्य शक्तियां कहते हैं।
हम्म।
अब मान लीजिए हम दुर्गा जी के हाथ में अस्त्र शस्त्र दिखाते हैं, देवियों के हाथ में दिखाते हैं, काली के दिखाते हैं, तो क्या सचमुच वो ये शस्त्रधारी थी या इन शस्त्रों जैसी शक्ति उनमें थी?
हम्म।
जैसे कार के लिए कहते थे इतना हॉर्स पावर, तो उसका भाव ये होता है कि इसमें इतनी शक्ति है।
हम्म। हम्म।
तो दिव्य का अर्थ ये भी होता है जो देखा ना जाए, अदृश्य हो।
हम्म। अब ये बात उठती है कि जब हम इनको दैवी शक्ति के रूप में समझते हैं, ये जो स्वदर्शन चक्र है फिर ये किस बात का द्योतक है? क्योंकि ये दिव्य है, ये अगर दिखाई नहीं देता या अगर हम इस अर्थ में इसको लें तो ये किस चीज़ का द्योतक है, किस चीज़ को ये पॉइंट आउट करता है?
अब या ये भी कह सकते हैं कि जिसको साधारण नेत्र से ना देखा जा सके, दिव्य दृष्टि प्रदान हो तब उसको देखा जा सकता है।
हम्म।
अब आप इसको देखिए कि एक तो इसका रेलेवेंस क्या है और दूसरे ये इसका वास्तविक अर्थ क्या है, गीता के कॉन्टेक्स्ट में इसका मतलब क्या है। भगवान तो ज्ञान सुना रहे हैं, तो अगर उन्होंने किसी चक्र का दिव्य दर्शन या दिव्य साक्षात्कार अर्जुन को कराया या अन्य जो गीता सुनने वाले उनको भी कराना चाहते हैं, तो हमें देखना पड़ेगा कि सुदर्शन का मतलब क्या होता है। सुदर्शन कहो या स्वदर्शन कहो, तो आप देखेंगे इसका बहुत आध्यात्मिक महत्व है और वो इतना इम्पोर्टेंट महत्व है कि Bhagavad Gita में सत्य है और अन्य ग्रंथों में असत्य है, इसका भी एक कारण है। अगर आप किसी चीज़ को अनुमान के आधार पर लिखते हैं तो वो डेफिनेटली सत्य नहीं हो सकता। तो जितने ग्रंथ मध्य काल में लिखे गए हैं उनमें जहाँ तक था वहाँ तक वास्तविकता लिखकर आगे उसमें प्रेडिक्शन दिया गया है कि अभी दुनिया गिर करके यहाँ आगे पहले बहुत अच्छी थी, अब आगे क्या होने वाला है, क्योंकि हुआ नहीं है, यानी चक्कर के काल के अं-, अवधि के अंदर ही अंदर बता रहे हैं कि आगे जाके और गिरेगी गिरेगी, फिर ये एक्सट्रीम पर पहुंच जाएगी, फिर इसका प-, ये एक प्रेडिक्शन है फ्यूचर। जो गीता है वो प्रेडिक्शन नहीं है, वो वास्तविक घटनाओं के एंड में लिखी गई है। जो कहते हैं भगवान अंत में आता है, तो एक पूरी अवधि पूरी हो जाए उसके बाद तो आप उसका करेक्ट डिस्क्रिप्शन देंगे ना, इसलिए भी गीता में सत्य है। और ये जो सारा गीता का ज्ञान है, एक तो ओरली बताया जा सकता है और एक डिपिक्शन अर्थात उसका डिपिक्ट किया जा सकता है, जिसको कहते हैं चित्रण किया जा सकता है, चाहे वो चित्रण मौखिक ही हो।
हम्म।
तो भगवान कहते हैं सो दर्शन चक्र। सो दर्शन का मतलब क्या होता है? अपना दर्शन। जैसे हम कहते हैं सो धर्म में स्थित हो जाओ, सो राज्य अधिकारी बनो, तो विश्व राज्य अधिकारी बनो। सो मीन सेल्फ, सेल्फ का दर्शन। सेल्फ का दर्शन कहाँ? तो सेल्फ का दर्शन सृष्टि चक्र में, अर्थात एक आत्मा या कोई भी आत्मा इस सृष्टि चक्र में कैसे आती है, क्रम में आवागमन में कैसे आती है, शुरू कहाँ से करती है, पुनर्जन्म लेते लेते अंत में कहाँ पहुँचती है, इसको कहा जाएगा चक्र। तो सो दर्शन चक्र, सृष्टि चक्र में सो का दर्शन।
हम्म।
अब कौन करा सकता? जब भगवान कहते हैं कि तुम तो अपने पिछले जन्मों को भी नहीं जानते, और आज भी हम कहाँ अपने पिछले जन्मों को जानते हैं, और अगले का तो बिल्कुल नहीं जानते, नेक्स्ट क्षण में क्या होगा नहीं जानते।
भगवान ही करा सकते।
दूसरी बात कि ये चक्र का जो ज्ञान है ये आत्मा का, शरीरों का नहीं है, क्योंकि शरीर तो वहीं का वहीं छोड़ देती है, चाहे पहला शरीर हो चाहे एटी फोर्थ हो, तो वो तो त्याग देती है। तो शरीरों की हिस्ट्री नहीं है इसमें, लेकिन आत्मा जो शरीरों को धारण करती रही है, चौरासी के चक्कर में आती रही है, यूँ हम कह सकते हैं कि चौरासी के चक्कर का ज्ञान, आत्मा के चौरासी जन्मों के चक्कर का ज्ञान वो परमात्मा ही दे सकता है। इसलिए उनके हाथ में दिखाया गया है कि परमात्मा गीता ज्ञान सुना करके आत्माओं को, एक को नहीं, क्योंकि चक्र में सभी आत्माएं आती हैं, सबके उनके चौरासी का ज्ञान देते हैं। उसका सिंबल है स्वदर्शन चक्र।
तो गीता के ज्ञान के सिंबल के रूप में स्वदर्शन चक्र को देखा जाता है कि गीता में परमात्मा जो ज्ञान सुनाते हैं उसके सार के रूप में इस चक्र को एक दिव्य अस्त्र के रूप में दिखाया जा रहा है।
हाँ, और उसका अगर डिटेल देखना हो तो फिर चक्र के अंदर क्या क्या चक्र क्रम में होता है। ये कि हम घड़ी देखते हैं तो घड़ी में एक से बारह तक नंबर होते हैं, फिर हम कहते हैं भाई तीन तक क्या हुआ, छः तक क्या हुआ, नौ तक क्या हुआ और बारह तक क्या हुआ। तो उसका जो सुदर्शन चक्र का अगर उसको सीधा कर दिया जाए डिस्क को, तो उसमें आता है कि इसके अंदर एक स्वस्तिका बनी होती है, जो स्वस्तिका भारत में बहुत प्रसिद्ध है, हर ऑस्पिशियस ओकेजन पर लगाई जाती है, आमतौर पे घरों के बाहर लगाई जाती है।
हम्म।
उसको श्री गणेश भी कहते हैं।
हम्म।
यानी बिगिनिंग के में बताया जाता है कि चक्कर तुम कहाँ से घूमते हो। स्वस्तिका का मतलब ये भी होता है कि जिसको हम कहते हैं स्वास्थ्य से शब्द बना है कि आत्मा की जो हेल्थ है उसका ये चार्ट है कि आत्मा फुल हेल्दी कब थी, एवर हेल्दी, और फुल्ली डिजीज कब हो जाती है। तो अगर आप वो चार स्वस्तिका के चार आर्म्स को देखेंगे, उसके जो हाथ दिखाए गए, इंडिकेटर दिखाए गए हैं, तो एक चीज़ को चार हिस्सों में बांटा गया है, इक्वल इक्वल, और उसके बाद इंडिकेटर हैं कि ये ऊपर से सतयुग से राइट हैंड की तरफ चलता है, फिर नीचे आता है, फिर घूमता है, फिर ऊपर आता है। इस तरह से स्वस्तिका ये मतलब एक सारे गीता ज्ञान का एक डिपिक्शन है।
बिल्कुल। जैसे आप ये चक्र की बात करते हैं, इस चक्र को विष्णु के हाथ में भी दिखाया जाता है, इसका क्या तात्पर्य है?
अब देखिए, इसलिए दिखा दिया गया है कि श्री कृष्ण को विष्णु का अवतार मानते हैं और ये भी मानते हैं कि गीता जो है विष्णु, कमल नाभ विष्णु जी के मुखारबिंद से निकली गई है।
हम्म।
हम पहले एपिसोड्स में भी जिक्र कर चुके हैं, आगे भी बयान कर सकते हैं कि विष्णु पालना का स्वरूप है और विष्णु जो है वो ज्ञान देने का, स्थापना का स्वरूप नहीं है, वो ब्रह्मा जी हैं। तो ब्रह्मा जी के हाथ में ये सुदर्शन चक्र होना चाहिए था, उनके हाथ में तो वेद शास्त्र दे दिए। अब क्वेश्चन पैदा होता है कि वेद पहले हुए या ब्रह्मा पैदा हुए? तो ज्ञान सुनाया वो तो गीता है, क्योंकि गीता में लिखा हुआ। तो वेद एक पुस्तक के रूप में, चाहे हाथ की लिखी हुई हो चाहे प्रिंटेड हो, ब्रह्मा के हाथ में कहाँ से आई? तो ये उन्होंने कंफ्यूजन किया हुआ है कि ब्रह्मा का पार्ट विष्णु को दे दिया, ब्रह्मा को लुप्त कर दिया।
हम्म। तो विष्णु के हाथ में जो सुदर्शन चक्र दिखाया जा रहा है वो वास्तविकता में श्री कृष्ण को अवतार के रूप में दिखाते हैं, विष्णु का इसलिए दिखाते हैं, मगर वास्तविकता में वो इस सृष्टि के चक्र के, इस गीता के ज्ञान का द्योतक है। और जैसे आप कह रहे थे कि इस पे स्वस्तिका का चित्र भी बना हुआ है, तो ये समझ देने वाली बात है।
क्योंकि तीनों कालों का ज्ञान विष्णु जी को नहीं हो सकता, क्योंकि विष्णु जी जिसको कहते हैं वैकुंठ या स्वर्ग या कृष्णपुरी, उसकी पालना करने वाले हैं।
हम्म।
अगर ये गिना जाए कि तीनों काल, कालों और चारों लोकों का ज्ञान विष्णु के पास है और विष्णु पालन करता है, तो क्वेश्चन पैदा हो जाएगा आज दुनिया के अंदर जितनी पावर्टी है, कई लोगों को एक टाइम भी खा-, खाना मुश्किल से नसीब होता है, क्या वो विष्णु की पालना है? और दूसरी बात यह है कि विष्णु जो हैं उनको एक ही रोल है उनका। अब जैसे चक्कर के अंत में ये भी फिर आता है कि पुराना चक्कर खत्म हुआ, भगवान ने चक्कर का रूप क्यों रखा है कि अनादि अविनाशी है। तो गीता ज्ञान में भी सिद्ध होता है, यद्यपि इसके दो सिरे हैं, लेकिन भगवान कहते हैं मैं फिर आऊँगा, रचना करूँगा, स्थापना करूँगा, विनाश करूँगा।
हम्म।
तो चक्कर का दिखाना जरूरी है। और ये अनादि चक्कर है, क्योंकि आत्मा भी अनादि है जो इसमें प्ले करती हैं रोल, प्रकृति भी अनादि है और परमेश्वर भी अनादि है, केवल उसमें सतो रजो तमो आता है।
हम्म। तो ये जो चक्र है विष्णु के हाथ में दिखाने का तात्पर्य ये है कि वो पालना के स्वरूप हैं, और विष्णु को हम हमेशा ऐसा मानते हैं एक कंबाइंड स्वरूप है, लक्ष्मी और नारायण का मिला जुला स्वरूप है, और फिर ये आत्माएं जो आगे पूरे चक्र में आती हैं या एक नए मार्ग में चलती हैं।
वास्तव में श्री लक्ष्मी श्री नारायण का ये कंबाइंड सिंबल है, इसको हम अगले किसी एपिसोड में करेंगे। लेकिन ये एक संपन्न सिंबल है।
हम्म।
श्री लक्ष्मी एक संपन्न देवी है, जिसको वेल्थ की देवी कहते हैं, धन की देवी कहते हैं। और धन कोई रुपया पैसा नहीं है, ज्ञान को बहुत बड़ा धन कहा गया है। और श्री नारायण भी जैसे कहा जाता है लक्ष्मी नारायण सारे सतयुगी विश्व की आद के फर्स्ट विश्व महाराजन महारानी हैं। भारत में लक्ष्मी नारायण के अनेक मंदिर हैं और वही बचपन में राधे कृष्ण हैं, वो डिटेल हम बाद में बताएंगे। लेकिन ये संपन्न रूप और जो इनके हाथ में सिंबल दिए गए हैं वो संपन्नता इन्होंने कैसे प्राप्त की उसके रूप है। अर्थात श्री नारायण को या विष्णु को स्वदर्शन चक्र को जानने की आवश्यकता नहीं। और अगर श्री नारायण जान जाएं तो फिर क्या होगा कि श्री नारायण तो सर्वश्रेष्ठ जन्म में है, अगर वो ये जान जाएं कि मैं ही कभी जाके जो मेरी इतनी पूजा होती है मैं पुजारी बनूंगा और एक दिन मैं जाके कलयुग में जाऊंगा तो उनकी खुशी खत्म हो जाएगी।
हम्म।
तो जैसे व्यक्ति की मृत्यु मिस्ट्री में रहते हुए अच्छा है उसके लिए, इसी प्रकार से विष्णु के हाथ में सुदर्शन चक्र हो ही नहीं सकता।
हम्म।
अब गदा जैसे है, ये एक प्रकार का डिफेंसिव एक प्रकार का हथियार है, है?
हम्म।
अब श्री कृष्ण विष्णु जी को किसी किसी चीज़ से डिफेंस करने की ज़रूरत ही नहीं है, वो तो संपन्न हो चुके हैं ना, ये उनके काम का है। फिर शंख ध्वनि, अब शंख ध्वनि देवताओं के आगे की जाती है, मंदिरों में भी कर, देवता तो नहीं करते, तो इसलिए वो भी नहीं बात बैठती।
हम्म।
और कमल पुष्प ऐसी परिस्थिति के लिए है जहाँ कोई किसी चीज़ का लेप ना आना हो। जैसे हम कहते हैं वाटर प्रूफ है, कमल के लिए कहा जाता है कि कीचड़ में जड़ें होती हैं, बहुत बड़ा उसका प्रस्ताव प्रसार होता है, लेकिन वो न्यारा रहता है। अब विष्णु जी को तो न्यारा रहने की भी आवश्यकता नहीं, वो तो धन दान वैभव संपन्न दिखाए जाते। तो ये एक्चुअली ये जो अलंकार हैं, ये उनके, उन्होंने ये पद कैसे प्राप्त किया उसके सिंबल है।
हम्म।
इसको हम किसी और एपिसोड में चारों अलंकारों का वर्णन करेंगे।
जैसे आपने इन अलंकारों की भी बात की, तो देवताओं को हमेशा पवित्र माना जाता है, तो ये स्वदर्शन चक्र से देवताओं के पवित्र जीवन के बारे में भी बताया जाता है।
देखिए, वास्तव में चार भुजाओं वाला कोई जीवित व्यक्ति तो होता नहीं। ये दो स्वरूप जो हैं प्रवृत्ति के, नर और नारी, सर्वश्रेष्ठ नर और नारी का कंबाइंड चिन्ह है कि इसमें श्री लक्ष्मी श्री नारायण है। उस समय की जो प्रवृत्ति, इसका ये अर्थ भी निकलता है, भगवान ने दुनिया प्रवृत्ति मार्ग से शुरू की।
हम्म।
ओरिजिनल नेचुरल प्रवृत्ति मार्ग है, क्योंकि बाद में सन्यासियों का निवृत्ति मार्ग हो जाता है, वो उसका ऑफशूट है। तो प्रवृत्ति मार्ग का सिंबल ये है। और इसके कंट्रास्ट में रावण जो है, उनके चार आर्म दिखाए गए, उसके दस सिर दिखाए गए हैं, वो अपवित्र प्रवृत्ति मार्ग का सिंबल है।
हम्म।
उसमें कहा जाता है कि दस पांच विकार होते हैं सबसे बड़े, जो गीता में कहें, पांच विकार नर के और पांच विकार नारी के, दोनों का कंबाइंड रूप रावण दिखाया गया।
हम्म।
तो इन कंट्रास्ट है।
हम्म।
अगर सर्वश्रेष्ठ प्रवृत्ति का सिंबल है तो विष्णु जी हैं, जो गीता कहती है तुमको नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी पद मिलेगा भगवान के क्या। और उधर जिसका विनाश फाइनली कर, भगवान कराते हैं वो रावण है।
बहुत ही इंटरेस्टिंग चर्चा आज हमने की है, मगर समय को देखते हुए यहीं पर विराम लेना पड़ेगा। अगली कड़ी में कुछ और विषयों पर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। आज आप आए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी
नमस्कार।
जी, ओम शांति।
दोस्तों, Andhakar Se Prakash Ki Aur Sachhi Geeta Sar में आज हमने स्वदर्शन चक्र के दिव्य अस्त्र होने का अर्थ समझा है। गीता ज्ञान के द्योतक के रूप में, उसके सिंबल के रूप में स्वदर्शन चक्र दिखाया जाता है। दिव्य कहने का तात्पर्य ही ये है कि वो इन चर्म चक्षुओं से दिखने वाला नहीं है, वो कोई सामान्य हथियार नहीं है। उससे किस चीज़ की प्राप्ति होती है वो भी हमें पता चला है। स्वस्तिका स्वदर्शन चक्र का एक हिस्सा है, चारों युगों के इस चक्र का द्योतक भी है। आज की कड़ी में बस इतना ही। अगली कड़ी में कुछ और विषयों के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।